साथियों नमस्कार, teachers academy online coaching institute से मैं हूं अंबरीश शुक्ल। आप सबका बेहद स्वागत है आपके अपने चहेते संस्थान में। साथियों, अगर आप UP TGT, PGT, LT grade, JIC प्रवक्ता, assistant professor और ugc net की तैयारी कर रहे हैं और नए बैचेस लेना चाहते हैं तो Teachers Academy से ले सकते हैं, केवल हमें व्हाट्सएप करके। हमारा नंबर है छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे सैंतीस। आज एक साहित्यिक पारिभाषिक शब्दावली का और वर्णन हम लोग देखेंगे। आज का शब्द है अचेतन। दरअसल ये एक मनोवैज्ञानिक शब्द है और यह फ्रायड से जुड़ा हुआ शब्द है। फ्रायड मनोविश्लेषक हैं, उन्होंने मस्तिष्क के तीन भाग बताए। उन्होंने कहा कि एक चेतन है, एक अर्धचेतन है और एक अचेतन है। आज का हमारा शब्द है अचेतन। अचेतन का तात्पर्य क्या होता है और चेतन का तात्पर्य क्या होता है, ये समझेंगे। दरअसल हम जब मनोवैज्ञानिक उपन्यासकारों को पढ़ते हैं, खास करके इलाचंद जोशी को पढ़ते हैं, तो वहां पर उनका उपन्यास निर्वासित आपने पढ़ा होगा और एक उपन्यास प्रेत और छाया है। इन दोनों उपन्यासों का जो नायक है वो अचेतन अवस्था में है। तो अचेतन शब्द आपके लिए कई बार सुनने में आया होगा। आइए देखते हैं इस ग्राफ के माध्यम से फ्रायड जो है शैशव की दमित काम वृत्ति पर केंद्रित अपने नियम बनाते हैं, शैशवावस्था में जो भी दमित होता है। यहां पर उन्होंने तीन भाग किए हैं। किसके तीन भाग किए हैं? मस्तिष्क के, चेतन, अचेतन और अर्धचेतन। इसमें जो अचेतन है वो क्या है? उत्तेजित मन जब अपनी भावनाओं को शब्द देने में सफल हो जाता है। अगर किसी का मन बहुत उत्तेजित है और उस समय शब्द उसको नहीं मिल पा रहे हैं, फिर भी उसने शब्द देने का प्रयास किया और उसने अपनी बात को रख दिया, तो उस अवस्था को हम क्या कहेंगे? उस अवस्था को हम कहेंगे अचेतन अवस्था। इसके विषय में डिटेल में देखें तो अचेतन में उन सब मानसिक क्रियाओं का समावेश है जो उभर कर चेतन में अपना अस्तित्व प्रकट नहीं करती हैं। इलाचंद जोशी के उपन्यास प्रेत और छाया और निर्वासित का जो नायक है इसमें घिरा हुआ है। तो साहित्य की एक महत्वपूर्ण शब्दावली है अचेतन, जो कि एक मनोवैज्ञानिक शब्द के रूप में जाना जाता है, जिसको हम कॉन्शियस माइंड, प्रीकॉन्शियस माइंड और अनकॉन्शियस माइंड के नाम से जानते हैं। तो अचेतन यानी कि अनकॉन्शियस माइंड। तो यहां पर अचेतन शब्द को हमने समझा और जाना, ठीक है। तो अगला महत्वपूर्ण पारिभाषिक शब्द कल फिर लेके आएंगे। पर डे प्रतिदिन हम एक पारिभाषिक शब्द से आपको अवगत करवाएंगे। ये सीरीज आपको कैसी लग रही है हमें जरूर बताइएगा। अगर आप हमारे किसी बैच से जुड़ना चाहते हैं, प्रवेश लेना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारा नंबर है छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे सैंतीस। तो आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, शुभ रात्रि।